हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए हम लोग NCERT class twelve integration को आगे कंटिन्यू करेंगे। और अब हम लोगों का देखो इंटीग्रेशन का ये आखिरी पड़ाव है इंडेफिनिट का, क्योंकि आप लोगों ने बहुत सारे टेक्निक्स जो बेस लेवल के हैं, क्लास ट्वेल्व लेवल के, उसको आपने सीखा हुआ है, जिसमें सबसे ज़्यादा यूज़ मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन का किया जाता है, पार्ट्स का होता है, पार्शियल फ्रैक्शन का होता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली हैं, ठीक है। अभी देखो लास्ट चैप्टर है जिसमें हम लोग कुछ some special type of integral का डिस्कस करेंगे। और ये भी मैंने आपको पहले बता दिया था कि इस तरह का फार्मूला आपको आएगा, तो इसका टेक्निक भी मैंने आपको बताया था कि जैसे यहाँ पे इस तरह का अगर फॉर्म आता है, ठीक है, या इस तरह का फॉर्म आता है या इस तरह का फॉर्म आता है, तो इसका मेनली फार्मूला याद रखना मुश्किल होता है, बट आप लॉजिक से इसको बहुत अच्छे से याद रख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने बताया था अगर इस इंटीग्रेशन को लिखना है आपको तो आपको सिंपली क्या करना है, तो इसको इसके लिए आपको सबसे पहले पहले लेना है एक्स बाई टू, ठीक है, और ये सेम फैक्टर को आपको यहाँ पे उतार देना है, x square minus a square, ठीक है, हो गया। फिर अब यहाँ पे प्लस होता है, बट आपको देखना है कि आपका ए स्क्वायर किस साइन में है, तो ए स्क्वायर मेरा माइनस में है, तो हम लेंगे minus a square by two, ठीक है, ओके। और साथ में क्या हो जाएगा, और साथ में यहाँ पे हो जाएगा हम लोगों का log of x plus same factor, यानी x square minus a square, ठीक है। ये तो ये चीज़ कहाँ से आता है, तो ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक्चुअली क्या है कि जब ये इंटीग्रेशन आपको ऐसा दिया रहता है d x by root under x square minus a square, तो ये हम लोग कर चुके हैं। तो इसका फॉर्मूला सिंपली क्या होता है, इसका होता है log x plus root under x square minus a square, ठीक है। तो ये आप पहले याद कर चुके हैं, ओके। तो मैं इसको मैं लिख देता हूँ वेयर, मतलब कि अगर ये नीचे रहे यही फैक्टर, तो इसका फॉर्मूला ये होता है। तो लॉजिक ये है ना कि जब आप इसको याद करेंगे तो एक्स बाई टू लगाएंगे, सेम फैक्टर उतारेंगे, ठीक है, फिर माइनस ए स्क्वायर का जो भी साइन होगा, जैसा माइनस में है तो minus a square by two लेंगे, अगर प्लस होता तो प्लस में लेते, ठीक है। अब फिर लेंगे वही वही फॉर्मूला लिखेंगे जो कि जब ये नीचे रहता था तो जो फॉर्मूला आप यूज़ करते थे, जब ये इस फॉर्म में रहता था तो जो हम यूज़ करते थे बस उसको यहाँ पे ला करके डाल देना है। तो मेरा ये कहना है कि आपने ये ऑलरेडी याद किया हुआ है, ठीक है। तो इसके यूज़ से मैं इसका लिखूंगा तो काफ़ी सिंपल होगा, simply x by two same factor, जो भी फैक्टर आप लगाए हो, minus a square by two और दिस, ठीक है, तो प्लस सी हो जाएगा। अब सेम इसी लॉजिक से आपको ये टू नंबर का भी याद रखना है, ये वाला form root under x square plus a square का, ठीक है। तो ये भी आप देखोगे तो ऐसे ही होगा, मतलब क्या एक्स बाई टू लगाएंगे, सेम फैक्टर लिखेंगे, ठीक है, यानी जो भी फैक्टर आपको दिया हुआ है ये वाला। फिर अब ए स्क्वायर देखो प्लस में है तो plus a square by two लेंगे, ओके, और यहाँ पे फिर से वही आ जाएगा log x plus same factor, ठीक है, ओके। इसलिए कि जब ये नीचे में रहता था ना तो वो यही फॉर्मूला आता है, बस यहाँ पे जो फैक्टर है वही आपका रहेगा। क्लियर है?
अच्छा, अब देखो इसका जो है, इसका, इसको कैसे लिखते हैं, तो इसको हम लोग लिखते हैं वैसे ही एक्स बाई टू लेंगे, ठीक है, सेम फैक्टर लेंगे यानी a square minus x square. अब देखो ए स्क्वायर यहाँ पे प्लस में है फिर से, तो plus a square by two लेंगे, ओके। और याद कीजिए जब ये नीचे था तो क्या फार्मूला था, तो अगर ये इस तरह से रहे, ठीक है, तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि इसका फार्मूला होता है क्या, sine inverse x by a, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीज़ यहाँ पे आ जाएगी, sine inverse x by a. तो जब ये डिनोमिनेटर में होता है तो जो भी आपने याद कर रखा है ना, तो जब ये इस तरह से न्यूमरेटर में वनली होगा तो हम लोग इस लॉजिक से इस फॉर्मूला को याद रखेंगे। X by two same factor तो आपका सब जगह लगेगा, चाहे आप यहाँ पे देखो, ठीक है, चाहे आप यहाँ पे देखो या चाहे आप यहाँ पे देखो, हर जगह लग रहा है, ठीक है। तो तीनों के केस में x by two same factor ये आपका कॉमन है, और फिर जो ए स्क्वायर का साइन है वो आपको लेना है बाई टू, और अगर ये फॉर्म है तो यहाँ पे लॉग एक्स बाई दिस होगा, ठीक है, x by log x plus same factor, यहाँ पे भी log x plus same factor. और ये चूंकि आपका जब नीचे होता है तो साइन इनवर्स में जाता है, तो इसमें a square by two sine inverse x by a. थोड़ा सा आप अगर इसको मोहब्बत से देखो, देखोगे और जैसा मैं बताना चाह रहा हूँ अगर वैसा आप समझेंगे ना, तो ये तीनों जो बड़ा फार्मूला है इंटीग्रेशन का, एक्चुअली बड़ा ही फार्मूला है, दिख रहा है आपको कि ये इतना बड़ा फार्मूला है, ठीक है। तो लेकिन याद करना इसको अब मुश्किल नहीं रहेगा, चाहे आप इसको याद कीजिए या आप इसको याद कीजिए या आप इस पूरे को याद कीजिए, सब आपको आसानी से याद रहेगा, क्योंकि डिनोमिनेटर वाला आपको ऑलरेडी याद है, और जो पहला टर्म होगा वो x by two into same factor होता है, ठीक है। तो सबसे पहले फुर्सत में आपको इसको याद करना है, क्योंकि जब आप इसको याद कर लेंगे तब उसके बाद इस तरह के इंटीग्रेशन में कोई दमखम नहीं रह जाएगा, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। आइए देखिए, अब देखो यहाँ पे जैसे मान लो मेरे पास में चैप्टर है सेवन पॉइंट सेवन और पहला क्वेश्चन ये है, तो आप इसको मोहब्बत से क्या करेंगे, आप इसको I is equal to ऐसे लिखेंगे, ठीक है, root under two square minus x square, ठीक है। अब ये कौन सा फॉर्मूला में किया, a square minus x square में, तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका पहले लगा दीजिए डी एक्स, तो ये होगा इंटीग्रेशन, तो इसका आंसर होगा x by two into same factor, ठीक है। अब सेम फैक्टर को हम डायरेक्ट ऐसे लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, okay. Plus a square by two, तो ए स्क्वायर आपका यहाँ पे प्लस में ही है, टू का स्क्वायर, तो टू स्क्वायर बाई टू, और क्या हो जाएगा log x plus same factor, ठीक है। तो सेम फैक्टर, अच्छा यहाँ पे पहले ए स्क्वायर आ रहा है ना, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो अगर पहले ए स्क्वायर आए तो साइन इनवर्स का फॉर्मूला लगेगा, देखो यहाँ पे ये चीज़, और अगर बाद में ए स्क्वायर आता है तो वो लॉग में जाता है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है। यहाँ पे चूंकि पहले आ रहा है तो यहाँ पे लॉग का टर्म नहीं आएगा, ये थर्ड फार्मूला से यूज़ होगा। यहाँ पे हमारा आ जाएगा क्या, sine inverse x by a.
plus c, ठीक है। तो आपका देखो ये आंसर आ गया एक्स बाई टू मोहब्बत से root under four minus x square plus यहाँ पे simply two sine inverse x by two plus c, answer हो गया आपका, ठीक है। सिंपली आपको फॉर्मूला यूज़ करना है, कुछ नहीं करना। क्लियर है जी? तो बिल्कुल देखो मोहब्बत से बनेगा, आ, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और मान लो आपको ये याद नहीं है, ठीक है, याद नहीं, याद अगर नहीं है तब आपको थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। हाँ, याद कर लीजिएगा तो आपको ईजी पड़ जाएगा। तो इसका जो दूसरा मेथड है मैं वो भी आपको बता देता हूँ कि अगर आपको याद नहीं है तो आप इसको कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखो तरीका ये होता है इसका, असल में ये फार्मूला कैसे आता है वहाँ से वो भी पता चल जाएगा। तो सेकंड मेथड इसका, सेकंड मेथड क्या होगा, वही मेथड ऑफ इंस्पेक्शन होगा, ठीक है, कि हम लोग इसको कैसे निकालेंगे। तो integration क्या है जी, I is equal to आपको दे रखा है root under four minus x square d x, ठीक है। आप यहाँ पे पुट कर दो, क्या पुट करो, x is equal to two sine theta, ठीक है। टू क्यों ले रहे हैं, इसलिए कि यहाँ पे टू का स्क्वायर है फोर, तो टू साइन थीटा लेंगे, ठीक है। तो आपका डी एक्स यहाँ से मोहब्बत से क्या बन जाएगा, टू कॉस थीटा और डी थीटा बन जाएगा, ओके। तो आपका जो integration है वो चेंज हो जाएगा किसमें, तो I is equal to आ जाएगा रूट अंडर फोर माइनस, इसको डालेंगे तो ये हो जाएगा आपका फोर साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ओके। और बाहर में क्या है, बाहर में है आपका टू कॉस थीटा और डी थीटा है, ठीक है। चलिए अब देखो, अब यहाँ पे आप फोर को कॉमन लोगे तो अब बाहर में टू आएगा, अंदर बचेगा root under one minus sine square theta, ठीक है। क्या बचेगा, one minus sine square theta, ये बचा इंटू टू कॉस थीटा और साथ में डी थीटा, ठीक है। अब देखो ये टू है, ये पूरा फार्मूला कॉस थीटा होता है, तो अंदर में आ जा रहा है आपका टू कॉस स्क्वायर थीटा और डी थीटा, ठीक है, क्लियर। अब ये integration तो आपका जाना पहचाना है, क्योंकि इस तरह का integration आप लोगों ने पहले किया हुआ है। तो अब यहाँ पे मैं नेक्स्ट क्या करने वाला हूँ, टू यहाँ पे कर देता हूँ one plus cos two theta, formula है पूरा, ठीक है। One plus cos two theta क्या होता है, टू कॉस टू थीटा होता है। यहाँ से देखो, यहाँ से आपका आ जाएगा टू, वन का हो जाएगा थीटा integration और कॉस टू थीटा का हो जाएगा sine two theta by two हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया मोहब्बत से आंसर। अब आपको थीटा यहाँ पे डालना है, तो यहाँ पे देखो चूंकि मेरा क्या है x इक्वल टू क्या है टू साइन थीटा, ध्यान दीजिएगा ना। तो यहाँ से साइन थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स बाई टू, ओके। और यहाँ से मोहब्बत से थीटा निकालोगे तो वो क्या हो जाएगा sine inverse x by two. तो या देखिए थीटा आपका ये है, साइन थीटा ये है, ठीक है। और रहा सवाल कॉस थीटा का, तो कॉस थीटा क्या होगा ये भी देख लो। तो कॉस थीटा हो जाएगा Root under one minus sine square theta, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा one minus x square by four आएगा, ठीक है, चूँकि sine theta x by two है। एलसीएम लोगे तो आपका ये हो जाएगा four minus x square by two हो जाएगा, ठीक है जी, क्योंकि फोर का स्क्वायर रूट टू होता है। तो सारा वैल्यू हमको मिल गया है, sine theta x by two है, कॉस थीटा इतना है और थीटा इतना है। तो इसको आप यहाँ पे पुटअप कीजिए, तो टू इंटू थीटा, तो ये आएगा two into sine inverse x by two हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पे साइन टू थीटा को मैं खोल देता हूँ, कैसे, two sine theta cos theta और डिवाइडेड बाई टू। अच्छा देखो पहले से भी टू है ना, ध्यान दीजिएगा, तो एक टू पहले से भी है, प्लस सी, तो ये टू टू हमारा कैंसिल हो जाएगा। अब देखो सारा वैल्यूज़ मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, बिल्कुल मोहब्बत से आप देखिएगा, सारा वैल्यूज़ में हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे तो ये आपका हो जाएगा two sine inverse x by two, ठीक है जी, प्लस टू साइन थीटा क्या है, तो साइन थीटा है मेरा यहाँ पे x by two, so it is x by two into cos theta क्या है, तो कॉस थीटा ये पूरा फैक्टर है four minus x square by two, ठीक है, प्लस सी। अब आप देखिए ये टू टू आपका कैंसिल हो गया। अब आप इसको थोड़ा सा सजा के लिखेंगे ना, बिल्कुल सजा के लिखिए मोहब्बत से, तो ये x by two into same factor plus two sine inverse x by two. अब देखिए यही एग्जैक्टली आंसर आपका ऊपर में आया है जो हम लोग यहाँ पे निकाल के रखे हैं। देखो ये यही आपका यहाँ पे आंसर है, आ, ये रहा आंसर, ठीक है। देखिए देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम चीज़ आएगा। तो चाहो तो आप, तो ये आपका बड़ा काम हो गया, और अगर आप फार्मूला याद रखेंगे तो आप इतने लंबे चौड़े काम से बच जाएंगे, ये आपको फ़ायदा है। हाँ, लेकिन फार्मूला जो डिराइव किया गया है ना उसका तरीका यही है, ऐसे ही सारे फार्मूलाज को ट्राइगोनोमेट्रिकल आइडेंटिटीज़ के हेल्प से निकाला गया है, ठीक है। तो आप चाहो तो किसी भी फार्मूला को आप प्रूफ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, लेकिन आप अगर याद रखेंगे तो आपके इंटीग्रेशन में स्पीड आएगा, सो that मैं आपको याद रखने की सलाह दे रहा हूँ, ठीक है। क्लियर हो गया। तो ये देखो पहला हो गया आपका यहाँ पे। अब देखो सेकंड नंबर, सेकंड नंबर भी इसी तरीके से आपको यहाँ पे करना होगा। टू नंबर की मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है। इंटीग्रेशन आपको करना है किसका जी, रूट अंडर वन माइनस, ठीक है, टू एक्स का होल स्क्वायर, ये डी एक्स इसका, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर कर देते हैं। अब ये देखो ये उसी तरह का फॉर्मूला हो गया, बस आपको करना क्या है ध्यान दीजिएगा। आपको करना ये है कि यहाँ पे x के प्लेस पे क्या है टू एक्स, तो टू एक्स बाई टू लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि शुरू में एक्स बाई टू होता है। फिर into same factor, same factor लिखोगे तो क्या हो जाएगा one minus four x square, ठीक है, फिर plus a square by two, तो ये तो आपका वन बाई टू ही है, ओके। फिर साइन इनवर्स, अब फिर हो जाएगा sine inverse two x divided by a, ठीक है, एक्स बाई ए होता है तो ए आपका क्या है, ए आपका वन है ना, तो ए यानी वन, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो एक्स बाई ए होता है, जैसे यहाँ पे देखो हम लोग एक्स बाई ए लिए थे तो एक्स बाई टू आया था, ओके।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जी, sine inverse two x by one हो जाएगा। क्लियर है। अच्छा, ये पूरा इंटीग्रेशन करेंगे में आप ध्यान ये दीजिएगा कि चूंकि आपने यहाँ पे टू एक्स के साथ में काम किया है, ओके, और टू क्या है एक्स के साथ में मल्टीप्लाई किया हुआ है, सो दैट क्या होगा आपका वन बाई टू यहाँ पे कांस्टेंट भी आएगा, क्योंकि इंटीग्रेशन का बेसिक प्रॉपर्टी है कि एक्स, एक्स के साथ में टू का मल्टीप्लिकेशन है, तो हम लोग वन बाई टू को, अ, इस, इसको पूरा को डिवाइड करेंगे, ठीक है, प्लस सी। तो देखो अब आपका यहाँ पे आंसर आ गया मोहब्बत से। अब आप देखिएगा तो ये, अ, टू टू कैंसिल होगा, तो आपका हो जाएगा x by two divided by, uh, sorry into one minus four x square, और one by two one by two आपका यहाँ पे हो जाएगा वन बाई फोर, और यहाँ पे आपका आ जाएगा sine inverse two x plus c. तो ये हम लोगों का आंसर हो गया, ठीक है। इस तरीके से करना है, बिल्कुल अच्छे से कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलो अब देखो यहाँ पे थर्ड नंबर क्वेश्चन है, इसको भी आपको थोड़ा सा इसी तरीके से सोचना है, और थोड़ा सा आप सोच लोगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। अब मैंने बताया हुआ है कि ये जो आपके पास में quadratic form है, पहले आप इसको, अ, x square plus a square के फॉर्म में बदलिए। तो तरीका क्या होगा, जैसे मैं यहाँ पे इसको लेके चलता हूँ, ठीक है, अम, चलिए पहले यहीं पे कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस फैक्टर को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, since, uh, this factor is equal to what, तो इसको हम लिखेंगे ऐसे एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, ओके। तो एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर में क्या क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा और फोर आएगा। तो यहाँ पे सिक्स है तो हमको टू बच जाएगा, ठीक है, तो हम टू लिख देंगे तो अब मेरा पूरा ये, इसके इक्वल हो गया, ठीक है। तो देयरफॉर मैं यहाँ पे ऐसे कर सकता हूँ कि जो मेरा इंटीग्रेशन है वो क्या है, तो integration of this factor is equal to this factor. तो आपको एक्चुअली यहाँ पे इंटीग्रेशन करना है इसका एक्स प्लस टू का स्क्वायर और प्लस ये जो टू है इसको हम लोग लिख देते हैं रूट टू का होल स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है जी, डी एक्स। अब देखो अब ये पूरी तरीके से ना इस फॉर्मूले में आ गया है। आ, क्या हम लोग पढ़े थे इसका x square plus a square का पढ़े थे ना, ठीक है। तो अब आपको इसका फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो x by two into same factor, okay, plus a square by two, और किस में जाता है ये लॉग में जाता है, लॉग एक्स प्लस आपका वो सेम फैक्टर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ऐसे आपको करना है इस तरीके से, log x plus same factor. तो अब आप यहाँ पे देखिए कि आपने ये जो फॉर्मूला याद किया है ये वाला, ठीक है, ये जो मैंने अभी आपको लिखा, तो हमको इसको यहाँ पे अप्लाई करना है। तो x के प्लेस पे क्या है वो ध्यान दे दो, x प्लस टू है और a के प्लेस पे रूट टू है। तो डायरेक्टली आप लिख सकते हो कैसे, x बाई टू यानी x plus two by two, okay, ये हो गया इंटू सेम फैक्टर। अच्छा, अब सेम फैक्टर में हमको ज़रूरी नहीं है कि इसी को लिखें, एक्चुअली ये कहाँ से आया है, तो ये जो है यहाँ से आया है, ठीक है, और ये कहाँ से आया है, तो ये जो है क्वेश्चन से आया है। तो डायरेक्टली आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन लिख सकते हैं, आपका टाइम बचेगा, ठीक है, और बहुत फास्ट आप हो जाओगे। चलिए plus a square by two, तो ए स्क्वायर यहाँ पे क्या है, रूट टू का स्क्वायर टू ही होगा, ओके, ये ए स्क्वायर हो गया बाई टू और इंटू लॉग एक्स प्लस, तो एक्स के, के प्लस पे अगेन क्या है, एक्स प्लस टू है जी, ठीक है, तो एक्स प्लस टू होगा, इस तरीके से लिखेंगे हम लोग, और और आपका प्लस में फिर यहाँ पे क्या होता है, सेम फैक्टर होता है, ठीक है। तो सेम फैक्टर का मतलब क्या, वही अगेन क्वेश्चन चला जाएगा, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा x square plus four x plus six, ठीक है। तो देखिए एक ही बार में आपका पूरा आंसर आ गया। अब आप इसको थोड़ा सा टू टू को कट कर दोगे तो यही आपका आंसर होने वाला है। तो आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, यही आपका बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर है, ठीक है। और आपको कितना जल्दी आ गया ये भी आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो एंजॉय कीजिए, ठीक है। कुछ नहीं है क्वेश्चन में, थोड़ा सा बस उसको सेटअप करना है और आपको अगर फॉर्मूला याद है तो बहुत जल्दी आपका क्वेश्चन बन जाएगा। क्लियर है? तो अब चलो भाई तीन नंबर तक मैंने बना दिया है, अब फोर नंबर से आप क्वेश्चन पे टूट पड़िए, तो खुद से बनाइए, सिर्फ फॉर्मूला अप्लाई करना है और कुछ नहीं। तो आई होप आप लोगों ने कर लिया होगा कैसे करना है यहाँ पे integration I is equal to. तो चलो पहले इस फैक्टर को ही थोड़ा सा रिड्यूस कर लेते हैं। तो ये जो फैक्टर है इसको मैं क्या कर सकता हूँ, इसको मैं कर सकता हूँ ऐसे एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर करेंगे तो ये मिल जाएगा, ये मिल जाएगा और प्लस फोर मिल रहा है, जबकि आपको प्लस में वन दिया है। तो आप ऐसा कीजिए, आप कर दीजिए माइनस थ्री, तो फोर माइनस थ्री क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। अब ये एक्चुअली क्या है, तो ये आप इसको ऐसे लिख सकते हो, this is x plus two का होल स्क्वायर और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर। तो देयरफॉर जो integration है मेरा वो सिंपली क्या है, सिंपली मेरा इसी आ, पूरे फंक्शन का होगा, एक्स प्लस टू का स्क्वायर और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर इसका होगा, ठीक है, डी एक्स। तो ये x square minus a square का फॉर्म है, ओके। यहाँ पे क्या होगा, सिंपली एक्स बाई टू, तो एक्स के यहाँ पे एक्स प्लस टू है, so x plus two by two into same factor. तो सेम फैक्टर में ना हम डायरेक्ट क्वेश्चन ही लिखेंगे, चूँकि एक्चुअली ये वहीं से आया है, ठीक है, plus a square by two. अच्छा यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस में है तो ये आपका माइनस में चला जाएगा, so minus a square by two यानी रूट थ्री का स्क्वायर बाई टू, ओके। और एक्स स्क्वायर पहले है तो आपका यहाँ पे लॉग में जाएगा, ये लॉग एक्स, एक्स के प्लस पे क्या है एक्स प्लस टू और प्लस आपका सेम फैक्टर, तो सेम फैक्टर वही क्वेश्चन में चले जाइए, ठीक है। तो ये कितना ईजी हो जाता है बनाना। अब आपका ये पूरा आंसर हो गया, ये बस आप थ्री बाई टू लिख देना इसको, तो आप देखोगे कि एग्जैक्टली आपका पूरा आंसर कितने जल्दी आज कितना जल्दी आ जा रहा है। ये देखो इसका जो है ब्यूटी है, ठीक है। फिर देखो फाइव नंबर क्वेश्चन उसी तरह का, इसको हम लोग किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, सो सिंस ऐसे पहले कर लीजिएगा, since this factor is equal to, इसको अगर मैं करना चाहूँ तो तरीका ये होता है कि वन माइनस जो आपका एक्स का टर्म है उसको आप पहले प्लस में कर लीजिए, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा x square plus four x, ठीक है। तो प्लस में आ गया दोनों। अब यहाँ से आपको देखना ईजी होगा कि एक्चुअली ये क्या है, इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। तो आप देखिएगा यहाँ पे x square plus four x plus four आएगा, आ, तो यहाँ पे चूँकि वन है ऑलरेडी तो प्लस फोर कर देंगे तो ये बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। कि यहाँ पे आपको माइनस में, चूँकि ये पूरा फैक्टर क्या है माइनस में है, तो यहाँ पे जो एक्चुअली बी का स्क्वायर प्लस फोर होगा वो माइनस में होगा, ठीक है। तो आपका इस तरह से ये बैलेंस हो जाएगा। तो एक्चुअली ये पूरा क्या आ गया, ये पूरा आपका आ जा रहा है रूट फाइव का स्क्वायर, ये वन प्लस फोर फाइव हो गया और माइनस एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर।
तो इस तरीके से देखो आपको पहले फैक्टर में बदल लेना है, और ये लॉजिकली भी आप कर सकते हैं। ये हम पूरा आपको क्वाड्रेटिक वाले चैप्टर में बात किए थे, इंटीग्रेशन का जब हम quadratic फॉर्म बता रहे थे तो हम बताए थे कि आप इसको किस तरीके से काफ़ी ईजिली तैयार कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए अब काम हमारा हो गया है। देयरफॉर इंटीग्रेशन क्या करना है हमको, I is equal to हमको इस पूरे फंक्शन का करना है, ठीक है, रूट फाइव का square minus x plus two का स्क्वायर डी एक्स, इसका करना है, ओके। इसका क्या हो जाएगा फॉर्मूला, तो पहले देखो ए स्क्वायर आ रहा है, ध्यान दीजिएगा, हाँ। तो पहले तो एक्स बाई टू लिखेंगे, तो एक्स के यहाँ पे एक्स प्लस टू है, so x plus two by two into same factor. तो सेम फैक्टर का मतलब क्या, ये फैक्टर, तो ये फैक्टर कहाँ से आया है, यहाँ से आया है, ये यहाँ से, यहाँ से, तो क्वेश्चन को डायरेक्ट लिख दो, ठीक है। ये हो गया जी प्लस ए स्क्वायर, तो यहाँ पे ए स्क्वायर क्या है, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव होगा, तो फाइव बाई टू, ओके। और साइन इनवर्स में जाएगा ये फॉर्मूला, तो साइन इनवर्स एक्स, एक्स के यहाँ पे एक्स प्लस टू है, अब बाई ए, तो ए है आपका रूट फाइव, ठीक है। तो देखिए कितना स्मूथली बन रहा है क्वेश्चन, बिल्कुल मोहब्बत से बनाना है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। आगे बढ़िए, तो दो लाइन में बन रहा है अगर आप अच्छे से इसको क्वाड्रेटिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो। फिर देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका अब तो आपको हैबिटेट हो चुका होगा, क्या करना है जी, सिंस दिस फैक्टर, ये जो फैक्टर है ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर बनेगा, ओके। तो इसमें प्लस फोर एक्स्ट्रा आ गया तो माइनस नाइन कर दीजिए, ठीक है, बैलेंस हो जाएगा। तो एक्चुअली ये क्या है, ये है आपका एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर और माइनस क्या है जी, माइनस थ्री का स्क्वायर है, ठीक है, क्लियर है। तो बिल्कुल आपका इंटीग्रेशन यहाँ से काफ़ी सिंपल हो गया। कैसे करेंगे, integration of x plus two का होल स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर डी एक्स। तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स बाई टू यानी x plus two by two, okay, into same factor, question को लिख दीजिए x square plus four x minus five, okay, plus a square by two. तो ए स्क्वायर यहाँ पे आपका माइनस में है तो माइनस में ए स्क्वायर बाई टू लिखेंगे और फिर लेंगे लॉग एक्स, तो एक्स के प्लेस पे एक्स प्लस टू है, ठीक है, प्लस सेम फैक्टर, तो सेम फैक्टर मतलब वही क्वेश्चन आपका हो जाएगा पूरा, x square plus four x minus five, okay, answer हो जाएगा। तो ये बिल्कुल सेम आएगा, बस यहाँ पे आपको नाइन बाई टू लिख देना है, जो थ्री स्क्वायर बाई टू मैंने लिखा है ये आपका नाइन बाई टू आप लिख दीजिएगा, यही एग्जैक्टली आपको आंसर आने वाला है। क्लियर है, ठीक है। चलिए फिर देखिए यहाँ पे क्या है जी, सेवन नंबर क्वेश्चन को देखो, सेवन नंबर में क्या करना होगा, तो यहाँ पे पहले इसको थोड़ा सा आप ऐसे करो, ठीक है, since this factor is equal to one minus, इसको ऐसे लिख सकते हैं x square minus three x, ठीक है। अब चलो फैक्टर बनाएंगे, कैसे करेंगे, वन, यह तो वन है, पहले इसका बनाते हैं। तो तरीका मैंने आपको बताया था कि इसका एक्स है तो एक्स लिखिए, बीच में माइनस है तो माइनस लिखिए, यहाँ पे जितना है, कितना है, थ्री है, तो थ्री का हाफ क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू का होल स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। अब फिर क्या करना होगा, तो बैलेंस करने के लिए इधर जो वन है, जैसे यहाँ पे आपने वन लिखा, तो चूँकि ये पूरा देखो माइनस में आ रहा है ये फैक्टर ना, तो ये थ्री बाई टू का स्क्वायर होगा, ठीक है, वो एक्चुअली माइनस में होगा चूँकि बी का स्क्वायर प्लस में होता है, ठीक है। तो हम इसका जो है बैलेंस करने के लिए इसका स्क्वायर वैल्यू यानी नाइन बाई फोर को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो हो गया काम। अब आपका नाइन बाई फोर, इसका नाइन बाई फोर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आपको x square minus three x बचेगा, बिल्कुल एग्जैक्टली वही चीज़, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये चीज़ क्या है, तो आप ये देखोगे तो ये चीज़ मेरा बन रहा है थर्टीन, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ क्या, रूट थर्टीन बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है, होल स्क्वायर में कन्वर्ट कर लिए, minus x minus three by two का स्क्वायर। तो ये जो पूरा क्वेश्चन था ना, इसको मैंने इस तरीके से शॉर्ट कर लिया। देयरफॉर जो integration है, integration किसका था, तो ये था क्वेश्चन का। क्वेश्चन क्या है, one plus three x minus x square, ठीक है, इसका। तो अब मैं इस integration को क्या लिख सकता हूँ, integration ऑफ दिस फॉर्म, ठीक है, यानी रूट थर्टीन बाई टू का होल स्क्वायर, ओके, और minus x minus three by two का होल स्क्वायर, ठीक है, डी एक्स। अब ये देखो a square minus x square का फॉर्म है, तो क्या हो जाएगा जी, तो पहले तो एक्स बाई टू होगा, तो एक्स के प्लस पे क्या है, x minus three by two है, ठीक है, और divided by two into same factor. Same factor का मतलब क्या, क्वेश्चन लिख दीजिए आप, तो ये आया है यहाँ से आया है डायरेक्टली, ठीक है, तो ऐसे लिख सकते हो one plus three x minus x square, ठीक है, plus a square by two, तो ए स्क्वायर आपका ये पूरा है, यानी thirteen by four, okay, thirteen by four होगा इसका a square, thirteen by eight कर देते हैं, और sine inverse x by a, तो एक्स है आपका x minus three by two और ए है मेरा रूट थर्टीन बाई टू, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको आप अगर आप एक लाइन और सिंप्लीफाई कर दीजिएगा तो आपका ये पूरा खूबसूरत सा आंसर नज़र आने लगेगा। तो यहाँ पे चाहे तो हम लोग कर सकते हैं, एलसीएम ले सकते हैं, तो ये हो जाएगा आपका two x minus three by four हो जाएगा, ठीक है, इंटू आपका ये सेम फैक्टर आएगा, यानी one plus three x minus x square plus ये आपका हो जाएगा थर्टीन बाई एट, और यहाँ पे साइन इनवर्स, अगर मैं यहाँ पे भी ले लूँगा एलसीएम तो टू एक्स माइनस थ्री और डिवाइडेड बाई आपका रूट थर्टीन आएगा, टू टू आपका कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए कितना मोहब्बत से आपका आंसर आ रहा है, कोई इशू नहीं है, ठीक है, क्लियर है। तो इसी तरीके से आपको ट्राई करना है। अभी आपको एटीन नंबर भी, एट नंबर भी खुद से करना है, एट नंबर को करके देखिए। तो बस कुछ करना नहीं, आप ऐसे लिखोगे, ठीक है, कि सिंस ये जो पूरा फैक्टर है x square plus three x, ये एक्चुअली क्या है, तो ये एक्चुअली आप देखोगे तो ऐसे बनेगा x plus three by two का स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है, और थ्री बाई टू का स्क्वायर को फिर आप माइनस कर देंगे तो पूरा बैलेंस हो जाएगा, ये तो बन गया a square minus b square, ठीक है।
अब आपका जो integration है आई वो क्या है, तो वो है मेरा integration किसका करना है, x square plus three x का, ठीक है जी। तो एक्चुअली हम हम इसको जब कन्वर्ट करेंगे तो ये इस तरह से आ जाएगा, x plus three by two का स्क्वायर और माइनस थ्री बाई टू का स्क्वायर, ठीक है। ये अब ये फार्मूला में अप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, तो पहले तो एक्स बाई टू होता है तो x plus three by two divided by two ये आ जाएगा, ओके। आ, फिर यहाँ पे सेम फैक्टर, तो सेम फैक्टर ये आपका डायरेक्ट क्वेश्चन लिख दो आप, क्या है x square plus three x plus a minus में आएगा यहाँ पे ए स्क्वायर बाई टू, तो ए स्क्वायर है मेरा नाइन बाई फोर, ठीक है। फिर हो जाएगा यहाँ पे हम लोगों का लॉग एक्स के जगह पे x plus three by two plus same factor, ठीक है। सेम फैक्टर का मतलब है कि क्वेश्चन वाला x square plus three x आप लिख दीजिए, तो देखो यही आपका आंसर हो जाएगा। इसको आप नाइन बाई एट कर लेना, और चाहो तो आप एलसीएम ले सकते हो या ऐसे भी छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक एक स्टेप में ये आपका क्वेश्चन पूरा हो रहा है, ठीक है। इसी तरीके से देखिए आपका ये है नाइन नंबर क्वेश्चन, तो ये तो बिल्कुल लॉलीपॉप यहीं पे दिख रहा है आप लोगों को। चाहो तो इसको आप ऐसे कर लो, वन का स्क्वायर कर लो और प्लस क्या कर लो, एक्स बाई थ्री का होल स्क्वायर कर लो, ठीक है। तो अगेन ये फार्मूला क्या हो जाएगा जी, तो एक्स बाई टू, तो एक्स आपका क्या है, एक्स बाई थ्री है, तो एक्स बाई सिक्स हो जाएगा, ठीक है, इंटू सेम फैक्टर। तो सेम फैक्टर का मतलब क्या है, one plus x square by nine लिख दीजिए, plus a square by two, तो ए स्क्वायर क्या है यहाँ पे वन है, तो वन बाई टू, ओके, और लॉग एक्स प्लस, तो एक्स के यहाँ पे एक्स प्लस थ्री है, x by three plus same factor, तो ये आपका हो जाएगा one plus x square by nine, ठीक है। जब भी आप इस ऐसा क्वेश्चन करेंगे ना, आप ध्यान ये दीजिएगा कि अगर आपका x की जगह पे कुछ है, x बाई थ्री है, टू एक्स है, तो जो भी कांस्टेंट है ना, तो आपको पता है कि integration में क्या होता है, वो कांस्टेंट आपका डिवाइड में आता है। तो यहाँ पे वन बाई थ्री है, ध्यान दीजिएगा, तो one by one by three आएगा, ठीक है, यानी आप इसको डायरेक्टली थ्री भी लिख सकते हो, ओके, प्लस सी, तो आपको कह सकते हो कि ऊपर में थ्री आ रहा है, तो थ्री इंटू आपका आ जाएगा x by six root under one plus x square by nine plus one by two log x by three plus ये आपका हो जाएगा root under one plus x square by nine, ठीक है, क्लियर है, प्लस सी। अब देखो, अब यहाँ पे आपको ये थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है, तो थ्री से आप मल्टीप्लाई कर दोगे, इसका वैल्यू क्या आ जाएगा जी, तो इसका वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा सिंपली एक्स बाई टू हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे चाहो तो आप एलसीएम भी ले सकते हो, एलसीएम लोगे तो जो है नाइन प्लस, तो एलसीएम ले सकते हैं, आप ऐसे ही भी छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
अच्छा फिर प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका, जब थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो ये थ्री बाई टू हो जाएगा, log x by three plus root under one plus वही एक्स स्क्वायर बाई नाइन और प्लस सी होगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ये बनाना है, कोई मुश्किल नहीं है, काफ़ी आसानी के साथ बनेगा। क्लियर है, ठीक है। अच्छा अच्छा यहाँ पे ना कुछ बातें ऐसी रहती हैं कि कभी कभार आप कुछ आंसर देख करके आप परेशान हो जाते हैं। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, यही जो क्वेश्चन है ना, इसका एक आंसर ऐसे भी हो सकता है, जिससे मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक्स यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं थ्री को, तो एक्स बाई सिक्स हो जाएगा और रूट अंडर आ जाएगा आपका नाइन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, ऐसा हो गया। जब एलसीएम लेंगे तो नाइन का स्क्वायर रूट थ्री होगा, ठीक है, ओके। प्लस फिर आप देखोगे यहाँ पे थ्री बाई टू, यहाँ पे ऐसा हो जाएगा लॉग आपको लिख देगा ऐसा x plus root under nine plus x square और प्लस सी, ये भी आंसर होगा। तो आप परेशान मत हो जाइएगा कि ये थ्री कहाँ गया, एक्स बाई थ्री और ये, तो एक्चुअली वो ये करेगा ना कि दोनों का लेगा एलसीएम। तो जैसे यहाँ पे आप नाइन को लोगे तो इसका भी नीचे में जो स्क्वायर रूट ऑफ नाइन आएगा वो थ्री आएगा, तो दोनों का थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री बाई टू और ये एक्चुअली फिर ऐसे हो जाएगा, लॉग you by we का प्रॉपर्टी लगाएंगे यहाँ पे, तो लॉग you by we का प्रॉपर्टी क्या होता है, log u minus log v होता है, ठीक है। तो इसका यूज़ किया जाएगा, तो फिर आपका ये लॉग you पूरा यही बचेगा ना, x plus nine plus x square, ये पूरा लॉग you बचेगा और माइनस लॉग भी, तो लॉग भी करेंगे तो क्या होगा, वो सिंपली लॉग थ्री होगा, ठीक है। तो अब देखिए ये और ये जब मल्टीप्लाई होगा तो ये बनेगा आपका क्या, minus three by two log three plus c. तो कांस्टेंट को हम लोग बहुत जो है अलग अलग तरीके से नहीं लिखते, इस पूरे कांस्टेंट को फिर हम वापस क्या करेंगे, एक सी ही लिखेंगे, ठीक है, कि इंडेफिनिट इंटीग्रेशन में एक ही कांस्टेंट होना चाहिए, ओके। तो ये पूरा जो कि कांस्टेंट वैल्यू है तो इसको ओनली सी लिख दिया जाएगा, तो इसलिए इस तरह का आंसर भी आपको मिल सकता है, ठीक है। या ऑब्जेक्टिव आप बना रहे हो, आपको ये नहीं दे करके ये दे रहेगा, तो आपको थोड़ा उसको देखना है, केयरफुल रहना है, थोड़ा सा बस मैथमेटिकल tric है, बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं है। तो I hope मैंने पहले भी डिस्कस किया था, आप इसको जानते होंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लास्टली देखो कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो बहुत सिंपल, जैसे ये तो फॉर्मूला ही दिख रहा है, वन प्लस एक्स स्क्वायर है, तो ए आपका क्या है यहाँ पे, ए आपका वन है, ठीक है। तो सिंपली क्या होगा, x by two same factor one by two, ये तो वही, ये तो दिखते ही दिख गया कि यही इसका आंसर होगा, कुछ करना ही नहीं है, बाकी तो हो ही नहीं सकता ना, बाकी तो हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, ठीक है, चूँकि एक्स बाई टू होता है, तो इसलिए ए आपका बस देखते ही आपको ओनली फार्मूला से आंसर मिल जाएगा। फिर देखो यहाँ पे इलेवन नंबर क्वेश्चन है, बोलता है ये क्या होगा, तो बस इसको बस फैक्टर में चेंज करो, देख लो दिख जाएगा आपको।
इसको अगर मैं फैक्टर में चेंज करूँ तो x माइनस फोर का स्क्वायर बनेगा, ठीक है, और प्लस सिक्सटीन आ रहा है और आपको यहाँ पे सेवन दे रखा है, तो आपको माइनस नाइन करना पड़ेगा। तो एक्चुअली जो है ना ये आपको ये है, क्या है जी, x माइनस फोर का स्क्वायर और माइनस थ्री का स्क्वायर है, क्लियर है, ठीक है। तब आपका अब दिख जाएगा x के प्लेस पे क्या है, x माइनस फोर है और a के प्लेस पे थ्री है, तो x minus four by two करेंगे इंटू सेम फैक्टर यानी क्वेश्चन, और माइनस में होगा यहाँ पे, चूंकि ए स्क्वायर माइनस है तो माइनस में होगा थ्री स्क्वायर बाई टू, तो ये प्लस में दिया, ये नहीं होगा, ये भी प्लस में, ये भी नहीं होगा, तो ठीक है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, ये मैंने लिखा है यहाँ पे। तो एक्चुअली क्या होगा, यहाँ पे आपको थ्री बाई टू का फॉर्म आना चाहिए, ठीक है। तो डायरेक्ट मैं लिख देता हूँ क्या आएगा, यहाँ पे आएगा आपका x minus four by two into same factor, same factor का मतलब क्या, क्वेश्चन ही लिख दीजिए, ठीक है, minus a square by two, तो थ्री बाई टू हो जाएगा, और लॉग एक्स तो एक्स माइनस फोर और प्लस सेम फैक्टर, तो सेम फैक्टर आपका आ जाएगा x square minus eight x plus seven, ठीक है। तो अब आप देखिए तो थ्री बाई टू होना, अच्छा ए स्क्वायर बाई टू होता है, माफ़ कीजिएगा, तो ए स्क्वायर तो आपका नाइन है ना, तो नाइन बाई टू होगा यहाँ पे, ठीक है। ए स्क्वायर क्या है, नाइन है, तो नाइन बाई टू, तो एग्जैक्टली देखो आपको यहाँ पे ये चीज़ मैच कर रहा है, डी नंबर ऑप्शन, यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे करेक्ट होगा। तो आप देख रहे हैं बहुत बड़ा कोई रॉकेट साइंस वगैरह नहीं है, सिंपल फार्मूला बस अगर आपको याद है तो आप इस तरह का क्वेश्चन काफ़ी जल्दी बना लेंगे, ठीक है। तो हमको लगता है कि इंडेफिनिट इंटीग्रेशन का सारा कंटेंट यहाँ पे कंप्लीट हो गया NCERT का, और इसके बाद जो डेफिनेट इंटीग्रेशन है, कह लो कि जो कि एक्चुअल इंटीग्रेशन है, क्योंकि इंटीग्रेशन का असल पर्पस होता है दो लिमिट्स के बीच में वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए, तो डेफिनेट इंटीग्रेशन इसका एक्चुअल फॉर्म है कह लो। तो चूंकि डेफिनेट इंटीग्रेशन में जो टर्म्स यूज़ होंगे ना वो इंडेफिनिट वाले ही यूज़ होंगे, और कुछ इसमें जो एडिशनल होता है वो प्रॉपर्टीज़ होता है जो कि काफ़ी उसको शॉर्ट कर देता है। तो ये सब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आगे के लेक्चर में। Again that are beauty of calculus, बहुत मज़ा आएगा आपको उसमें, ठीक है, तो आपको उसको मिस नहीं करना। और मैंने इंटीग्रेशन जो आपको सिखाया है, आई होप आप अच्छे से सीख गए हो। जैसे मैंने बताया है, मैंने आपके लिए पूरा क्वेश्चन सोल्व किया, ठीक है। अब आप दो चार क्वेश्चन करने के बाद सेटिस्फाइड हो जाएंगे तो ये अच्छा नहीं है। आप भी जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना इसमें स्ट्रांग होंगे। पूरी उम्मीद है आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे, इंजॉय करेंगे, calculus में दिल लगाइएगा, डेफिनेटली आगे का कंपटीशन आपके लिए ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये, ये भी अच्छा लगा होगा। लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके रखिए और वन टू वन सारा कंटेंट कीजिए। कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उस डाउट को आपका सोल्व कर दूंगा, ठीक है। Thank you very much.